दोस्तों मैं इत्थे संशाइन स्टेट विच आके बहुत खुश हां। मैंनों हुने हुने पता लगा है कि लिथुआनिया दे शेहर कौन्स विच बर्फ पेनी भी शुरू हो गई है। जमीन ते पंच सेंटीमीटर बर्फ है। शिकागो विच कल दा तापमान बाई डिगरी फारना हाइड सी। इत्थे गरम मोसम विच आके चंगा लग रहा है। मैं इत्थे तुहानू दोस्तानू मिलन अते तुहाडे नाल उन्हा उपदेशानू सांजे करन ली आया हां। मैंनू आज चंगे अभियास दियां भुनियादी गल्ना ते बोलन लई कहा गया सी। जे मैंनू इस विशे ते बोलना पवे ता गाल पांच से किंटा तो वद नहीं होवेगी। बस मैंनू एही कहना पवेगा कि चंगे अभियास लई जरूरत है कि पहला तुसी अपने आपनू अखां दे पिछे तीजे अख दे केंदर ते रखो। दुज़ा कि तोहान नू प्यार अते शर्दनाल अभियास करना चाहिदा है। मेरी गल खत्म हो गई। बस एक कुछ ही चाहिदा है। जे असी इस सदारन सदात नू समझ सकिये कि अभियास विच असी अपने आपनो लब रहे हुंदे हां। असी ए पता लगाउन दी कोशिश कर रहे हुंदे हां कि असी कौन हां। साड़ा असल आपा की है। ओ शरीर नहीं है। अंदरूनी शरीर भी नहीं है। सब तो अंदरूनी शरीर जिसनू असी मान केंदे हां। ओ ए भी नहीं है। ए तिने शरीर साड़े अपने उत्ते पए होई लिबास हां। ओ साड़ा स्वै नहीं हां। साड़ा स्वै चेतना दी एक अमर अकाई है जिसनू आत्मा के हां जानदा है। ओ नहीं जानमलंदी है अते नहीं मर्दी है अते सदा अमर है। अते साड़े असल सवाप्रती सारिया कहानियां उस आत्मा बारेहन जो इना तिना शरीरा दे अंदर लुकी होई है। ए सब तो बारी शरीर ए सथूल शरीर साड़े लई सथूल अनपो पैदा करदा है। अते सानू आले दो आले दे पदार थक सथूल संसार दी तार ना दन्दा है। यही कारण है कि जदो असी इस सतूल श्रीर विच हुंदे हां ता साड़े आपने तो बाहर दिए पदार थक सतूल हकीकत ही साड़ी एको एक हकीकत हुंदी है। इस सतूल श्रीर दे अंदर सुक्षम श्रीर होंदा है असी इसनों सुक्षम श्रीर केंदे हैं इसनों ग्यान इंद्रियां वाला श्रीर केना ज्यादा उचित होवेगा जो ग्यान इंद्रियां लेकाम करदा है इस द पाव है इंदरीयां द्वारा महसूर करन दी एक टाकत जिसनु आसी समझ दे हां कि ए सितुल शरीर दे अंगा कारण है पर असल वेच एक टाकत अंधरूनी शरीर नाल समध रख दी है। जे अंधरोनी श्रीर काम ना करे ता इस सतूल श्रीर को कोई भी ग्यान इंदरी नहीं हो सकती। सानों लगदा है कि असी इस सतूल श्रीर दिया इना अखा नाल्ग वेख दे हाँ, पर जदो असी सो रहे हम दे हां, ता पावे अखा खुली आ हो, असी नहीं देख दे, सपस्ट है कि वेखना इना अक्षा नाल वेखन तो कुछ पकरा है, दुझे पासे असी कलपना विच भी चिज़ा देख सकते हैं, ओ तस्वीरा जेडियां असी कलपना विच वेख देख दे, ओ चिज़ा जिना नूँ असी याद कर सकते हैं, इना सब अपनिया अखा बंद करके भी देख सकते हैं, इस समय असी सतूल अखा नहीं वर्त रहे हुंदे, इसलिए अंदर दिया ओतार नावा, जो अंदरोनी अखा, अंदरोनी कन्ना, अंदरोनी हथां अंदरोनी सुंगन दी कला दोरा बडाईयां जा सकते हां उन्हा सबनों सुखशम शरीर कहा जानदा है ये केवल एक शरीर है एक कारज है ये अपना कारज ने रंतर करदा रंदा है पावे असी स्थूल शरीर विच हो ये पर असी ए मन्नना शुरू करदने हां कि ए सथूल अंग ही ग्यान इंद्रिया लेजी मेवार हन क्योंकि साड़े कोल इस अंद्रोनी श्रीर दा इस सथूल श्रीर तो अलाग होन दा कोई अनपव नहीं है ए दो में एक दुझे उत्ते पर्त दी तरा हन दे हन इसलिए सानु कोई फर्क दिखाई ही नहीं देंदा पर जे असी इसनु अलाग कर सकते हुए जे असी अपने सुक्षम श्रीर ग्यान इंद्रिया वाले श्रीर नु इस सथूल श्रीर तो अलाग कर सकते है अलग करके रखते ये जिसनु शरीर तो बाहर होन दा तजारबा केह जानदा है असी इस सतूर शरीर नु केवल एक मास दे टुकड़े वांग देख सकते हैं ये सिर्फ एक बाहरी टांचा है ये सिर्फ एक पैनिया होया पहरावा है इस सतूर शरीर विचो बाहर निकल के इसनु मुड़ वेखनदा ए निकाजिहत जर्बा साड़ा सारा दृष्टी कौन ही बदल देंदा है कि ए शरीर की कुछ कर सकता है जा कुछ नहीं कर सकता इसलिए ए मनना की सतूर शरीर साड़ी अपनी हकीकत है साड़ा अपना आपा है ए एक गल्त तार्ना है गल्त इसले है कियोंकि इस देंद्र दा क्यान इंद्रियां वाला शरीर साड़ी सारीयं तार्नावा पैदा करदा है इना विच ओतार नावां वी शामल हन जिनानों असी आपनियां श्रीरिक अखा अर्थे श्रीरिक अंगा नाल अनपव कर दे हां आज बाद मैं तो हाड़े नाल एक बहुत छोटा जहप परजोग करन दी कोशिश करांगा एक ग्यान इन्दरियां साड़े अंदरोनी श्रीर नाल सबन्दत हन जाओ सथूल श्रीर नाल सबन्दत हन जे तुसी तियार हो तो हाड़े विचो कोई भी तियार है ता असी एक छोटा जहप पर जोग करांगे ता जो एक सिर्फ गल्ब बात ही ना रहे ग्यान इन्दरियां वाले श्रीर दे अंदर एक होर श्रीर हुंदा है जिसनु असी कारण श्रीर केंदे हैं इसनु कारण श्रीर इसले के है जानदा है कियोंकि ओ सारियं कटनावा जिड़ियं हुन तक वापर चुक्या हन जा होन गियां, ओ सारियं इस श्रीर कारण हुन दिया हन उस श्रीर ददुझा नाम मन है इस सोचन वाला मन असल विच्छ साद़्ा आपा नहीं है ये भी एक श्रीर है मन अपने आप वेच एक शरीर है असी मन नो वी एक पहरावे दी तरह पौन दे हाँ जिवें असी इस सतूर शरीर नो पौन दे हाँ असी मन नो पहन दे हाँ अते फिर उस उते असी गियान इंद्रिया नो पैन दे हाँ इस तो उपर असी इस सतूर श्रीर नू पैन दे हां, इस तरह असी तिन पहरावे पाए होए हां, इक दे उपर एक, असी ए पुशाका क्यों पाईया हुई हां, असी अपनी आत्मा दे असल तांचे अंसार क्यों नहीं विचर दे, कारण ए है कि हर एक लिवास सानू वक वक अ अनपव कराऊंदा है, अते सान्Tra तरहावे अनपव लेना पसाद है, असी ए अनपवनों क्यों पसाद कर दे हां, क्योंकि असी चेतन जीव हां, तुसी उदों तक चेतन नहीं हो सक दे, जदों तक तो हाड़े कौल छेतन होन ली, कुछ ना कुछ हो बेht, चेतना किसे न किसे चीज ते निर्पर कर दी है जिस बारे ओचेतन हो सके नहीं ता चेतना दा कोई मतलब नहीं रेंदा जदो असी कहन दे हाँ कि ओचेतन है ता ओचिस प्रती चेतन है जे तुसी किसे वी चीज प्रती चेतन नहीं हो ता चेतना दी होन मिट जान दी है इसले असी इना श्रीरा नू पहन दे हाँ ताकि असी तरह तरह दे अनपव ले सकिये अथे ए अनपव एक दूसरे तो बहुत पिन अथे कई किसम दे हुन दे हाँ जे कर तुसी निजी तोरते अवियास रही पर योग कर दे हो ता तुसी हर एक पहरावे दे इना वक्षो वक्त जर्बे अदा एक एक करके एसास कर सकते हो इस जरूरी नहीं कि तुसी उना बारे सिर्फ एक अंदाजा लगाओ अबियास चंगा प्रबाब शाली अबियास सानू निजी तोरते अपने अंदर जान ते वक्ष वक्ष शरीरा नू उजागर करन अदे बाहर वारे शरीर दी होश गवान विच मदद करदा है असी इस बाहरी लबास तो किस तरह बेख़बर हुन दे हाँ बहुत सोका है जदो असी मर दे हाँ असी वैसे ही लबास इत्थे छड़ दे हाँ मौत इस लबास नू खोलन दी है अते सथूल शरीर मर जानदा है असी सूक्षम शरीर विच चले जानदे हाँ असी अपने मरे होई सथूल शरीर नू वेखते हाँ अते जिना नू मौत दी नजदीकी दे अनपव जिना नू नियर डेथ एक्सपिरियंस के हाँ जानदा है जे ओ होई हान ता ओ दसदे हान की पूरी तरह मरन तो पहलना ही ओ अपने शरीर नू वेख सक़दे सान अते उना दी ते वज्जों पहलना ही शरीर तो इनी निकल जानदी है की ओ देख सक़दे हान एक सर्जीकल टेबल ते पए होई सर्जन दे आसपास हुंदे होई ही वो बाहरों देख रहे हुंदे हान पर मार के एक पता लगाउना की तो हाड़ा कोई अंदरोनी शरीर भी है ये कोई वदिया पर योग नहीं है मेरा पाव है की ओ साड़े सारे नालवा परदा है असी इस शरीर विच जिउन्दे होई इसनों कीमे जान सकते हां असी एक कीमे जान सकते हां की साड़ा कोई अंदरोनी शरीर भी है जो मोच्तो बाद जिउन्दा रेंदा है कि उस दा जीवन इस श्रीर नालो बहुत लंबा है और इस श्रीर नालो बहुत पहला पैदा होया सी इस श्रीर नालो बहुत बाद विच मरेगा उस श्रीर दा अपना जीवन काल है इस श्रीर विच हुंदया होया अजेहा खोजन ले सानू श्रीरिक मोत नालो कुछ वक्रा कर पावेगा, शानु जींदे जी ही मरना पावेगा इसले सच्छे अभियास नु जींदे जी मरन दी पर किरिया केह गया है, इस दा मतलब है कि जींदे जी तुसी तवज्जड़नु इस श्रीर तो खिच सकते हो, अते ओह ही अनपम ले सकते हो जो श्रीरक मौत विले हुंदा है अते बहुत सारे कारणा करके ये एक वद्या अन्पव है इना विच्चों एक कारण ए है कि इस नाल तो हनुपता चलदा है कि तुसी एश शरीर नहीं हो बलकि तुसी इस शरीर तो पहला भी होंद वेच सी, मरन तो बाद भी तो हाड़ी होंद होवेगी इस दापता लगाओन लई तुसी किताबाते निर्पर नहीं कर दे बलकि तुसी उस लई अपने खुद दे अनपवते निर्वर कर दे हो दूसरा ये कि इस तो बाद तुसी मोट तो कदे भी नहीं डरोगे क्योंकि तो हानु पता लग जावेगा कि इस शरीर दी मोट तो बाद तुसी किते जावोगे मोट तो ना डरना एक बहुत वड़ी प्राप्ती है तो हानु ये भी पता लग जावेगा कि जदो तुसी मोट तो डरना बंद कर दन्दे हो तब तुसी किसे भी हूर चीज तो नहीं डर दे क्योंकि साधे ज़्यादा दर जा अंदे से अग्याद जा अननोंदे डर करके होया कर दे हम सानु पता नहीं हुंदा की की होवेगा अते इसलई असी डर दे हम इते सिर्फ दो चीजा हान जो डर पैदा कर दिया हान एक अनजान पुणा दूजा शक जे तो हानु किसे चीज बारे शक है ता तुसी डर दे हो हून तीसरा श्रीर जिसनु मन के है चांदा है ए ओटोमेटिकली साधे अंदर शक अते डर पैदा करदा रेंदा है मान दी एक सोचन दी पर किरिया हुंदी है अते सोचन नाल ए शंके पैदा करदा है सानु लगदा है कि ए मान शक दा हल करदा है पर इद्दा नहीं है उल्टा ए शक पैदा करदा है मैं कई अजेहे लोकान वेख्या जो केंदे हन की असी किसे चीज़ बारे बहुत निश्चिट हा मैं कहा इस बारे होल सोचो अते फिर और कुछ समय बात केंदे हन सानु पका यकीन नहीं सोचन वाला मान हर किसे चीज़ ते शंका पैदा कर सक्दा है मान इना शंक्यान कियों पैदा करता है कियोंकि मानन दी समूचे ग्यान तक पहुंच नहीं हूंदे ओ सिर्फ उस जानकारी अउसार काम करदा है जो इस दे सामने हूंदी है ए सिर्फ अपनी पहुंच तक gesagt सीमत ग्यान नाल काम करदा है अते कियोंकि ए सब कुछ नहीं जानदा यकीनन पबेखबारे नहीं जानदा नहीं जानदा की हुने अगे की हुनवाला है इस करके इस कोल हमेशा ग्यान दी काट हुनदी है इस काट तो शक अते डर पैदा हुनदा है सो मान ही असल मिच शक अते डर दार सिर्जन हार है जे असी वेक सकिये की मानकी में काम करता है, जो की एक श्रीर ही है, जिस दा अर्थ है कि जे असी आपने अंदरोनी श्रीर विच मर सकिये, ग्यान इंद्रियां वाले श्रीर विच मर सकिये, जदो की असी सतूल अते ग्यान इंद्रियां वाले श्रीर विच यूंदे हो ये, त सिरफ एक मशीन है, ए साधे नाल जुड़या एक उपकरन है, ए साधा स्वय नहीं है, असी गलती नाल केंदे हां, मैं सोचदा हां, असी कदे नहीं सोचदे, असी आपने माननों सोचन लई केंदे हां, असी कदे नहीं केंदे, मेरा मान इस तरह सोचदा है, असल विच यही सही बियान है सचाई ए है कि जदो भी असी सोच दे हां ता असी अपने अंदर एक कंप्यूटर वर्गी मिशीन अपने सिर्विज जिसनों मन कह जानदा है उस दा इस्तेमल कर रहे हुंदे हां अते एक कंप्यूटर वर्गी मिशीन कम कर दी है, विचारा नूँ पैदा कर दी है, कदी-कदी ए ओ विचार पैदा कर दी है, जिना बारे असी निर्देश देंदे हां, असी उसनु कोई चीज सोचने केंदे हां, अते ओ इस तरह सोचना शुरू कर देंदा है, कई वारी ए अपने आप सोचना शुरू कर देंदा ह कियोंकि इसनु साड़े द्वारा टुक में नर्देश प्रापत नहीं होई होंदे जदो ए अपने आप ही सोचना शुरू करदा है ता मानदी ए बहुत खतरनाक स्तित्थी होंदी है कियोंकि उदो ए सानु नर्देशित्ष करना शुरू करदना है कि की करना है जदो मान सानु हुकम देना शुरू करदना है ता इस दे प्यानक सिटे होंदे हन साड़ी जयादातर जिन्दगी अज इस करके परबावत हो रही है कियोंकि असी मान नु ए नर्देश देन दी कि उसनु की करना है दी बजाए अपने मान नु सानु नर्देश करन दी आगया दे दती है ए मान सानु ड्यूटी न बोन ले देता गेहा सी की सी मान दी ड्यूटी मान दी ड्यूटी इना ग्यान इंद्रियां द्वारा प्रापत जानकारी जिना इंद्रियानु वक्ष वक्ष पद्राते साड़े वक्ष वक्ष शरीरा नाल बनाया गया से इस जानकारी दा मतलब कड़के फिर उस सारी जानकारी नु दुवारा इकठा करके इस तो मतलब कड़ना फिर सोच दी परकिरिया दी वर्तों करके चाहे ओपरकिरिया शाफदा, चित्रा, जा होड़ तरक पूरन टंगावेच होवे इना दानू इकठा करके इना तो मतलब करना हाँ, हुन इस दा मतलब एह है मानदा केवल एह ही काम है अते जदो असी माननू इस तरह करन दा निर्देश देंदे हां ता ओ बहुत वधिया तरीके नाल काम करदा है जे असी माननू अजे हां निर्देश नहीं देंदे ता मान बे तर्तीबे अते जंगली टंगा नाल चिज़ादा विशलेशन करके साड़े अंदर डार पैदा करदा है अते गाल्त दिशावल साड़ी अगवाई करन लग जानदा है इस तरह दा सुख मामला है कि असी ए साड़ा शक्तिश ली आपा ए चेतना ही माननू जीवन दनदा है साड़े तो बिना ए मानन जीवन नहीं रह सकदा साड़ी चेतना साड़ी रू ही है जो ग्यान इंदरियां दी परनारी नू जीवन दनदी है रू तो बिना साड़ी चेतना तो बिना इंदरियां मर जानगी है साड़ी चेतना तो बगैर श्रीर मर जानदा है असी साड़ी आत्मा ए चेतना ही मान दी होंद ले ग्यान इंद्रियां दी होंद ले सथूर शरीर दी होंद ले इना सब दे ले जी मेवार है असी ही इना सारे पहरावेान नूँ पैदा करने वाले हा अटे ए पहरावे सानू नरदेशत कर रहे हा इस तो वद जुखदाई खोर कुझ नहीं हो सकता जो चीज़ां सानू तोफे वजो जतियां गियां सानू उना ते नियंतरा रखन दी लोड से मैं तो हनू दस देँ कि ए बोध ही वधिया तोफे हन सथूर श्रीर ग्यान इंदरियां अटे मन उब ए मिशाल तोफे हन अटे परमातमाने सानू जते हन इना तौफियां दी सही वर्तो करन दी बजाए असी इना तौफियां दे गुलाम बार रहे हां एक ही में हो रहा है एक ही में हो गया कि असी अपनी शक्ती नालो अपना संपरक गुआ बैठे असी ए संपरक इसली गुआ लेया है क्योंकि असी समझना चुरू करदता कि ए सारे लबास ही साड़ा आपा हन असी ए बहुत पारी गल्ती किती असी इस श्रीर नू अपना आपा समझना चुरू करदता कि ए ग्यान इंद्रिया मेरिया हन जिस नाल मैं बाहर दे श्रीर नू वेख रहा हन मन मेरा आपा है, मैं सोच दा हाँ, अते फैसले लेन दा हाँ, की मैं की करना चाओ दा हाँ मैं तरक वर्त दा हाँ, मैं जीन नहीं मन दियां ए वखो वकरीय टक्नीकान वर्त दा हाँ ए सब तो वड़ी गलती सी जो असी कर सकते सा अपने आपनू इना तोफिया वंग समझना जो तोफिय सानू वर्ता नहीं देते गई सान सानू अपने श्रीर दी बदिया वर्तो करनी चाहिदी सी सानू जिनना हो सके इस दात्यान रखना चाहिदा सी जदो तक ए साधे कौल है इस दी देख पाल करनी चाहिदी सी आनच कोई इस तो वाद नहीं हैं, लोग' 100 साल तो पहलामार रहे हैं वद तो वद 120 जा 130 साल तक जिन्दे हम कुई इस तो वद नहीं जिंदे। बरहमांडी समय दे संद्रब वेच ए एक बहुत छोटी जई अवदी है इस दे मुकावले बरहमांडी अवदी बहुत लंबी है कई अर्बा साल कई अर्बा परकाश साल उस दे मुकावले सो साल की हां जे इत्थे कोई कड़ी हुंदी अते दुनिया बारा वज़े शुरू ता बेग्यानिया अमसार असीन लागपाग शाम दे साधे पांच बजे जा पांच पच्ची बजे ते हां अते शाम साधे पांच बजे साधी जिंदगी कुझ सकिंटा तो वद नहीं होवेगी की तुसी इस दी कलपना कर सकते हो इस जिंदगी एक बुलबले दी तरह है जो परकट होंदा है रोशनी विच चमकदा है इस दे कई रंग होंदे हां अते अचानक अलोप हो जानदा है साधी जिंदगी इस तरह दी है अते फिर भी असी इस श्रीड नो ही सम कुझ समझ दे हां सोच दे हां एही इको एक चीज है जिस दा त्यार लखना चाहिदा है अते असी इस दी भी संबाल नहीं कर दे कि हो जया खाना कूर कबार पोजन असी इस विच सुट दे हां किस तरह दे कूर कबार विचार असी इस विच सुट दे हां असी किस तरह दे जिंदगी जी रहे हां एक अस्ताई चीज जो सानू सथूल मादे अते सथूल संसार दा वर्त रहें हैं असी, असी इस दी चंगी वर्तों नहीं कर रहें, गलती ए है कि असी इस श्रीर नो अपना आप समझ दे हां, हुन अंधरूनी श्रीर दा विचार कर दे हां कि एए की है, इस ग्ञान इंद्रियंव वाले श्रीर दी उमर लाग पाग एक हजार तो तिन हजार नादी हुंदी है इस दा मतलब है कि असी उस समें तो हूंद विच हां अते बोत सारे सतूल शरीरा नुहंड आ चुके हां हो सकत है सतूल परदार्थक संसार विच वकवक रूप ले चुके हां अते असी उस सुक्षम शरीर नर्की कर रहे हैं सानू उस बारे पता ही नहीं असी अपने आपेतों पूरी तरह दूर हो चुके हैं हुन मान दी विचार करते हैं मान दी उमर ती तो चाली लाक स्थूर सालनादी हुंदी है अते फिर ए मर जानदा है ये भी किसे होर चीज दी तरह पैदा हुंदा है मार दा है असी सादा आप्पा जो इना तिन्ना श्रीरा विचलेंदा है ओ कदे नहीं जामदा अते कदे नहीं मार दा असी सदीवी रेनवाली अनाद चेतना हां सादा कार जित्थों असी आए सी ओ ना कदे पैदा हुन्दा है अते ना कदे मार्दा है अते उसनु असी कितो लब साकदे हाँ चेतना दे अंदर तो अते चेतना किते है सादे अंदर अंदर किते सतूर श्रीर दे अंदर सूक्षम श्रीर दे अंदर मान दे अंदर ये बिलकुल अंदर है इसलिए सारी सचाई जिस दी असी पाल कर रहे हां ओ अंदर है हर लिवास विच ओ उस दे अंदर है उसनू लबन ने कदे भी बाहर नहीं जाना पवेगा इसलिए रोहानी यात्रा जे तुसी अभिनासी जा सदीवी चीज नू लबना चाँदे हो अपने अमरकार्दी पालना करना चाँदे हो ता रोहानी यात्रा सब तो छोटी यात्रा है जो तुसी कर सकते हो तो हानू किनी कुदूर जाना पवेगा तुसी उस था तो शुरू करो जित्थे तो हानू लगदा है कि तुसी हुन हो ओ था ही तो हाड़ा शुरुवाती पॉइंट है तुसी उस जगा तो शुरुवात करो जित्थे तो हानू लगदा है कि इस समय तो हाड़ी चेतना उत् अपने श्रीर तो नहीं, अपने मन तो नहीं, अपने अग्यान इंद्रियां तो नहीं, उत्थों जित्थे तो हाली चेतना इस समय है तुसी मेननों कितों सुन रहे हो, तुसीं कितों बोल रहे हो, जदों तुसीं अपनियां अखा बंद कर दे हो, ता तोहानों की लगदा है कि तुसीं किते हो, यह पता लगौन विच बहुती देर नहीं लग दी, कि तुसीं अपने हथा या अपने अंगा या ताड़तों रहे हो सिर्विच छीक किस जगाते जे तुसी छेथना दा एक बिंदु हो आते उत्व ही तो हड़ा पिसारा हो रहा है तां वेद्दु क्या होएगा केवल अपने मान दा अते अपने शेड़ा एक सिदारन निरिखन करके ही तुसी ए पता लगा किसलासाकदे हो कियो विंदू किते अक्खटे पिछ्षे हैं ये किते सिर्डे विच्खकार है जली कोशिश करां ये अंगला दी नोख अक्खानि मिल दीवन ता जित्थे ए दोवें उंगला मिल दिया हान ए लगपाग अक्खां दे विछे सिर दे अंदर कन्ना दे विचकार विच हुंदा है ए ही एह ओ बिंदू जित्थों इस समय जागदी स्थित्थी विच तुसी कामकार रहे हो जे सानु अपने आप दी चेतना दी पाल करनी होगे ता एह ही ओ शुरुवाती बिंदू है मैं शुरू विच के हैसी चंगा प्रबाब शादी अबियास उत्थों शुरू हुंदा है जे असी बाकी दे शरीर दी तिलाश करिये अते हेठा दे कई उर्जा केंदरा विच जाईए अते कईए कि असी हिर्दे चकर ते खांट चकर आद हेठा दे सारे छे चकरा तक विचर दे हां अते इना विच को मदे हां इत्थों असी रोहानियत दी नहीं बलकि उर्जा दियात्रा दि शुर्वात कर दे हैं। एक कुझ ही हुंदा है। इनहां उर्जा केंदरते जाननाल किसे नुकदी भी रोहानिय दि प्रापती नहीं हुई। पर उन्हा ने उर्जा दे बहुत सारे शानदर आंपापत कीते। उर्जदियां शानदर शक्तियां सब जगा मजूद हन। वास्तव विच पसी एक सतूर श्रीर दे रूप विच एकठे होके इन्ने वदिय तरीके नारकाम कर रहे हां। ता ए अपने आफ विच एक शानदर उर्ज़ा है। ये एक शानदर कृश्मा है अते इसनों किस चीज ने इकठा रख्या हुए है। इन्हा छह और जादे केंदर ने, इसे तरह ही जहे 6 केंदर हैं, जो शूक्षम्स्रीर नरु इकठा रख्दे हैं। यहो जहे 6 केंदर हैं जो मान अते सादी अंध्रूनी चेतना नू इकठे रख दे हन कुल एठारा के अंदर हन असी कदे उना दी पर चोल नहीं किती जित्थो तक कि जो लोग अवियास करना चौन दे हन ओ ए सोच दे हन कि छे केंदर ही बहुत हन मैं एक छोटी जही कहानी सांजी करांगा एक दिल चसप किस्सा है क्योंकि वड़े म महाराज वो उन्नी सो इकताली बताली विच पहली बार कराची विच गये सांज एक राची हुन पाकिस्तान विच है मैं अते कुछ होड लोग उस जातरा ते उना नाल गये सांज मेरे चाचा जी कराची दे मोसम वे वाग विच मोसम वे गयानी सांज क्लिफ्टन बीच ते उना दा बहुत वधिया कार सी जिथे उना ने वड़े महाराज नू आके कुछ दिन बिताउन दा सद्दा देता वड़े महाराज ने सद्दा कबूर कर ले असी सारे जाने उत्थे गये सी हुन मेरे चाचा आते मेरी चाची उत्थे एक स्वामी ब्रह्मानांद जी कोल जान दे सान स्वामी ब्रह्मानांद जी कई तरह दे योग जीवें की राज जोग आते कुंडली नी आद दा अभियास कर दे सान इस दे नाल-णाल स्वामी जी आजुर वैदिक द्वाईयां भी देन दे सान। मेरे चाचा अथे चाची जी ने वडे महाराज को लो नाम दान लेता होया सी। अथे ओ अखा दे पिछे अथे उपर जान दे अधे आत्मक मार्गते चल दे सान। पर ओ स्वामी जी को ल आजरुवैदिक द्वाईया लेन वास्ते जान दे सान। अते जदो वड़े महाराज ने उत्थे आउन्दा फैसला किता ता उन्हा ने स्वामी जी नू केहा पंजाब तो साधे मुर्षद आ रहे हन अते ओ साधे नाल रहन गे असी चौन्दे हाँ कि तुसी आखे उन्हा दे दर्शन करो स्वामी जी ने उत्तर देता हाँ जरूर उन्हा नू मेरे को ले आओ अते मैं उन्हा नू अपना अशीरवाद देवाँगा ए थोड़ा अजीव उत्तर सी पर उन्हा ने सोचया कि सथित्थी नू किस तरह ने जिठ्या जावे कि असी ता स्वामी जी नू वड़े महाराज दा अशीरवाद दवाणा चौन्दे सन अते हून स्वामी अपना अशीरवाद देना चौन्दा है सो उन्हा ने दुपैर दा खाना रखिया अते दोहां दे बैठन ने एक सोफा रख देता उन्हा ने फैसला किता असी स्वामी अते वड़े महाराज नू उस एक सोफे ते बिठावाँगे अते देखांगे कि ओ एक दुझे नार कि में गलबात कर दे हां सो उस निर्दारत दिन ते स्वामी ब्रह्मानाद जी आए अते उन्हा नू सोफे ते बिठाव देता गया उस समय वड़े महाराज अपने कमरे विच सन उन्हा नू बलाया गया कि स्वामी जी आ गए हन अते वड़े महाराज आए अते असी किहा किरपा करके बैठ जाओ ए साधे स्वामी जी स्वामी ब्रह्मानाद जी हन सो वड़े महाराज बैठ गे अते अपने हाथ जोड़ के स्वामी येनू पर नाम किता स्वामी जी ने इस तरह अपना हाथ चुक के वड़े महाराज दे सिर्थ रख देता अते केहा मैं तो हनू अपनियां असी सा देंदा हां असी सारे बड़ी हरानी नाल ए सब कुछ वेक रहे सन अते सोच रहे सी की सब कुछ उल्टा ही हो रहा है थोड़ी देर बाद वड़े महाराज ने केहा स्वामी जी की ए दुख दी काल नहीं कि कई स्वामी अते जोगी इन अच्छे उर्जा केंदरा विच जो साधी श्रीरिक पर नाली नों यंतरित कर दे हन विच इनने फस गए हन कि कोई भी अठारा केंदरा वाल जाके उनना नों देखना नहीं चौंदा स्वामी जी ने वड़े महाराज वाल देखिया दे केहा मुर्चद जी मैं इन अठारा केंदरा वारे कदे नहीं सुनेया कि तुसी मेनू इन्ह 18 केंदरा बारे थोड़ा होर दर सकते हो वड़े महाराज जी बोले कि तुसी कदे नहीं सुनेया कि इस शिरीर नू पिंडा कहा जानदा है अते सुक्षम पर्नारी नू अंडा कहा जानदा है अते इस दे उचेरे पदरा नू ब्रहमंडा कहा जानदा है अते ए पिंडा अंडा अते ब्रहमंडा हर एक दे छे केंदर होंदे हां कूल 18 केंदर कि तुसी इना बारे नहीं सुनेया स्वामी ने उत्तर दता मुर्षद मैं कदे भी इना बारे नहीं सुनेया ये सब कुछ मेरे लिए कोई नमी चीज है मैं चौन्दा हाँ कि तुसी इना उत्ते दे बारा केंदरा बारे थोड़ा होर समझाओ मैंनू सिर्फ छे केंदरा बारे पता है मुर्शद बोले ये बहुत लंबा विशा है स्वामी जी जे तुसी कदे पंजाब डेरे विच आओ ता मैं बहुत खुशी नाल इस दी व्याक्या करांगा स्वामी जी दी उत्सुकता बहुत बद गई स्वामी जी बहुत उत्सक हो गए उन्हाने कदे भी अठारा केंदरा दी गाल नहीं सी सुनी स्वामी जी वापस गए उन्हाने अपने चेले आनु केहा मैं इस आश्रमनु बांद कर रहा हां मैं उन्हा अठारा केंदरा दा अधियान करन लई ब्यास जा रहा हां जे मैं सफल हो गया ता मैं वापस आके तो हानु भी उन्हा बारे दसांगा जे तुसी मेरे नाल आना चौंदे हो ता आ सकते हो पर मैं ए जानना चौंदा हाँ कि ओ चिट्टी दाड़ी वाला आदमी उन्हा अठारा केंदरा बारे की कार्द कार रहा सी सो उन्हा ने अपने आश्रम नू बंद कर दता अते बियास डेरेते आगे मैं भी उत्थे ही सी उन्हा दिना विच मैं होमोपैथिक दवाई दी प्रेक्टिस करन दी कोशिश कर रहा सी अते उत्थे मेरा एक छोटा जेहा क्लीनिक सी वड़े महाराज ने स्वामी जी लई एक छोटा जेहा आजुर्वैदिक क्लीनिक स्तापत करवा देता ता जो ओ उत्थे अपने प्रेक्टिस कर सकन अते असी दोवे जाने आपस वीच जानकारी सांजी कर दे रहन दे जदो स्वामी जी आगे तब वड़े महाराज ने कहा स्वामी जी नू मांचते मेरे कोल ही बैठना चाहीदा है गले ते लिपेट दे सांझ जिस नू ओ अपने हथा वीच फड़के बड़ी ठाथ नाल तुडदे सांझ दरसल एक वार मैं उना दी चाल दी अपने चिटे रवार नाल नकल किती सी मैंनू बड़ा चंगा लगया से जदो स्वामी जी आये ता उना नाल वी आईपी विशेश उच्चे दर्जे नाल जटकार किता गया उना नू डेरे दा सरबोतम कमरा दता गया अते उना नू परवचन दर्वान वड़े महाराज दे कोल बठाया जानदा सी सो अगले दिन जदो परवचन चाल रहा सी ओ वड़े महाराज दे कोल बैठे सान महाराज ने कहा किना दुख है योगी इना छे केंदरा विच फसे होई हन ओ इन्हें फसे होई हन कि ओ नहीं जान दे कि इस तो परे भी कुछ है किसे ने भी अठाला केंदरा बारे नहीं सुने आ अते ओ स्वामी उना वर इस तरह वेक रहे सन अते हरान सन कि ओ अगे की कहन गे स्वामी जी ने एक दो सबसंग सुने अते फिर उना ने वड़े महाराज ने शिकायत किती कहन लगे महाराज जी मेनू एक समस्या है महाराज ने पुछया बोलो स्वामी जी की समस्या है स्वामी जी केंदे जदो मैं तो हाड़े कोल बैढ़ता हां ता तो हानू देखन नहीं मेनू लगा तार अपना सिर मोलना पेंदा है अते मेरी गर्दन वेच दर्द होन लग जानदा है वड़े महाराज बोले मैं वी ए मिसूस किता मेनू लगदा है कि तो हानू सामने बैठना चाहिदा है सो स्वामी जी हुन उच्चे स्टेज तो थले एक विशेश कुर्सी ते बैठन लगे दो दिना बाद उन्हा फिर शिकायत किती कहन लगे महाराज जी जदो मैं नीचे बैठदा हां अते तुसी बहुत उच्चे बैठे हुन दे हो ता मेनू इस तरह गर्दन जो के उतावाल व पई है वड़े महाराज ने उत्तर दता मैं भी एवेख्या कि तो हडी गर्दन विच दर्द जापदा है इसले तो हनू दूर वी फुट दूर बैठना चाहिदा है सो स्वामी जी वी फुट दूर हो गए कुछ दिन बाद और फिर कैन लगे मुर्षद जी मेनू एक हो शिक शिकायत है स्वामी जी मेरी शिकायत है कि तुसी मेनू बैठन लई कुर्सी देती है पर इस नाल मेरे पिछे बैठे होई लोग तो हनू नहीं वेख पौन दे वड़े महाराज ने किहा मैं भी ए मैसूस किता कुर्सी हटा देओ सो एक हफ़ते वाद स्वामी जी होर लोका वांग ही हेठा बैठे होई सान। बिलकुल पिछले पासे स्वामी जी नू एक होर छूट मिली होई सी ओ कामल मुर्षद नू कदी भी किसे भी समय मिल सकते सान। क्योंकि उन्हा नू एक अत विशेश महमान दा दर्जा देता गय सी। उन्हा एक वार अदी रात नू जाके इस दी अजमाइश कीती। एक दिन अदी रात नू द्रवाजा खड़का के उन्हा ने सेवादार नू कहा मैं महाराज जी नू मिलना चांदा हां। बिलकुल स्वामी जी सानू हदायत मिली होई है कि तुसी उन्हा नू कदे भी म मिल सक्दे हो। उन्हानू जगाओ। वडे महाराज जाके स्वागत है स्वामी जी। दस्तों मैं तो आपी की कर सकदा हां। स्वामी जी ने कहा मैं सिर्फ ए जाच करली आया हां कि वाके मैं तो हनू कदे भी मिल सक्दा हां। एक हफ्ते वाद ओ स्वामी जी सादे वांग दर्शना लई लाइन विच खड़े सान। एक दिन मैं स्वामी जी नाल आजुर वैद अते होमोपैथिक इलाज पर नाली बारे गालबात का रहा सी। ता उन्हा ने कहा तो हादे महाराज एक बहुत वड़े डिप्लोमेट हान। जेकर उन्हा ने मैंनू पहला दसे होंदा कि ओ मैंनू एक आम लोका वांग बना देंगे ता जो मैं वी आम लोका वांग जाके उन्हा दा सत्संग सुना अते मुलाकातली लाइन विच खड़े होमा ता मैं इते कदे ना आया होंदा मैं चला गया होंदा। उन्हा ने एक ग मेंनु ये एहसास हो रहा है कि उन्हाने अपने प्यार नाल मेंनु फसा लेया है मैं हूं किते नहीं जा सकता उन्हादे प्यार ने मेंनु बन लेया है क्योंकि ये उन्हादा प्यार सुबाब की उन्हा विचो बेंदा है इस विच कोई शक नहीं कि ओ जो बोल दे हन ओ किसे कि तब विचो नहीं बोल दे ओ सुनिया सुनाया नहीं बोल दे बालखी ओ सिद्धा अपने जर्बे तो बोल दें अते इसके और बचन अशर लगतें ऑ ओ सानू कहानिया नहीं सुनोंदे जो असी होर थामा तो सुन दे हां। ओ अपना अनुपव सांजा कर दे हां। अते इसले मेनू ए बचन पूरी तरह समझ आउंदे हां। मैं पूरी तरह उना दे कहन दी पालना करांगा। नाल ही मैं तो हनू एवी दस दमा कि स्वामी जी ने उस तो बाद रोहानियत दे राते बहुत रखी किती। ओ लेरे विच ही रहे अथे उत्थे ही स्वास्त आगे। ओ एक वदिया इंसान सान अथे ओ हुन भी मेनू याद आ हों दे हन। मैं इक हानी इसकर्व कि दस रहा हां कि केई वार असी आपनी रोहानी कोशिष्यां विच ही फस जान दे हां。 असी सोच दे हां कि असी इस स्थूल श्रीर विचो हर चीज लब सक दे हां। एक एवर श्रीर हन सानू आपने आपनो लबना पवेगा। इसलिए साधा प्रवावशाली अभियास अखांदे पिछे तो शुरू हुंदा है जिते असी जागदी अवस्ता विच हर समय हुंदे ह असी उत्थे हर समय नहीं हुंदे असी सिर्फ जागदी अवस्ता विच उत्थे हुंदे हां। हून वी असी उत्थे हां। जदो असी जागदे नहीं हुंदे जदो असी सो रहे हुंदे हां ता असी इत्थे नहीं हुंदे। ओ केंद्री पॉइंट जित्थो चेतना काम कर रही है वो उन्ना चेरे ही अखान दे पिछो काम करदा अते बाहर देखदा है जिन्ना चेर असी जागरत अवस्ता विच हुन दे हां जदो असी सो जान दे हां ता एप वाइंट हीठा दे चक्रा विच चला जान दा है जदो असी कोई सुपना देख दे हां ता एप वाइंट गले दे केंदर विच आ जानदा है ओही चीज साड़ी विचारतारक सतिती जो हुन अखादे पिछे है सुपने वेले ए तीजे अखदे केंदर तो गल्दे केंदर तक चली जानदी है लोग केंदे हन कि इस दा कोई सबूत है तुसी जानदे हो मैं हमेशा सबूत ते विश्वाष करदा है अते इस दा सवतो वदिया सबूत ए होवेगा कि तुसी अपने आप इस दा अनपव करो मैं किसे होड दे सबूत न नहीं मानदा इस मामले विच मैं बहुत वड़ा शक्की है मेरे ख्याल विच रोहानियत अजे ही होनी चाहिदी है जिसनों तुसी खुद अनपव कर सको अते तोहाननों ओही विश्वाष करना चाहिदा है जिसदा तुसी अनपव कर चुके हो तोहाननों बाकी चीजानों राद करन दी जिरूरत नहीं है सिर्फ इस करके कि तुसी अजि उना नू नहीं देख्या, तुसी ये नहीं कह सकते, मैं ए वेख्या ही नहीं, इसलिए ए है ही नहीं, तुसी ए वेख्या ही नहीं, पर तोहड़ा विश्वाश उस मुकाम तक जानदा है, जित्छे तक तुसी देख चुके हो, अते जीमे जीमे तुसी होर वेख दे हो तीमे तीमे तोहाड़ा विश्वाश वददा जान्दा है इसलिए मैं जिन्दे विश्वाश अते अन्ने विश्वाश विच फरक रखता है अन्ना विश्वाश जा अन्दे विश्वाश एको वार दा विश्वाश है तुसी किसे दे कहेते विश्वाश कर लेंदे हो। जिन्दा विश्वाश हर वार हर समय तोहादे अनपवा अंसार वद्दा रेंदा है। ये किसे होर उगदी चीज मांग वद्दा रेंदा है। इस दा अपना ही विकास होंदा है। अते इसलिए ओ विश्वाश जो दोहा ब इस तरह दा विश्वाश होना चाहिदा है जदो असी सोन लग दे हां ता की हुंदा है आज रात इसनू अजमाओ जदो तुसी अधी नीन विच होवो सोन जा रहे होवो ता अपनिया अखानू शून दी कोशिश करो हुन तुसी अपनिया अखा बांद करके भी अपने हत्थानू अखा तकल जा सकते हो तो हानू ए वेखन दी लोड नहीं हुंदी कि ओ किते हां वैसे भी कोई अपनिया अखा नहीं देख सकता पर तुसी उन्हानू अपने हत्था ना शू सकते हो अते जदो तुसी अधी नीदी विच होँँ ता अपने अखानों शून दी कोशिश करो तुसी अपने नकनों शूओगे अते सोचोगे कि तुसी अपने अखानों शूर रहे हो तुसी इसनों अजमा सकते हो हुन जदो तुसी सोंदे हो सुपने विच हुंदे हो ता तुस्सी सारे श्रीर नो पूर जान दे हो इस करके तुस्सी अजिहा पर जोग उस समय नहीं कर सकते कुछ जोगी जिहा कर सकते हन जदो ओ इस तरह कर सकते हन अते उना दी चेतना दा कुछ हिसा श्रीर विच लेंदा है अते ओ उस सुपने दी सतिती विच जाके अपनिया अख्षानों छून लगयां अपने गले नू छून दे हन अते सोच दे हन कि ओ इना सतूल अख्षानों छू रहे हन इस दा अर्थ है कि इस विचार तारक सतिती विच उतार चड़ाव होंदा है जे तुसी अभियास दे समय अपने अंदर वक्षो वक्रे अनपव ले रहे हुंते हो ता तो हड़ा विचार तारख पॉइंट पिछे अते उत्ते नू सरकदा है। सो ए श्रीर बहुत कमाल दी चीज है। ए श्रीर इस कमाल दे श्रीरिक विग्यान अते अंग विग्यान दे नाल नाल अपने आप विच भी बहुत कमाल है। ए अपने आप विच एक चमतकार है। इस तो वड़ा चमतकार ए है कि इस श्रीर दे अंदर सूक्षम श्रीर है। इ इस दे अंदर मानवी है इस अंदर रू भी है अते असी श्रीर विच रेंदे होई ही इना सब तक पहुंच कर सकते हैं जो इस समय साधे कौल मुनुख्य श्रीर दा होना मैं इस तो वड़े किसे भी चमतकार बारे नहीं सोच सकता ए मुनुख्य श्रीर बाकी सारी तरह दे जी हार जून विच अरवाः खारवाः जीवन हो सकते हां इसलिए जीवन बहुत विशाल है जीवन दे बहुत सारी रूपा नू शायद असी जानसी ही ना होई है शाहिद तो हड़े विच औ कई हानू पता ना होवे कि लागपाग असी प्रतिशत जीवन समंदर दे नेरे पा जीवन जीव जानतू साड़ी पोंच तो परे बैठे हन समुंदर दे तालते बिलकुल हने रिविच इनसान अपने वदिया तो वदिया उपकरना नाल भी समुंदर दे इन्ना हेठा जान तो असमर्थ है जित्थे जित्थे वी कैमरे पोंच सके उन्हाने फोटो आखेचिया ह उन्हा तो एपता लगदा है कि बहुत सारा जीवन समुंदरी जीवन है साड़े ग्रै दा तिन चुताई हिसा समुंदर द्वारा टक्या होया है अते बहुत सारा जीवन उस दे अंदर है जीवन दा बहुत छोटा हिसा इस तो बाहर है अते उस दा भी बहुत छोटा हिसा अते असी सोच दे हां कि असी इस ग्रैय दे मालक हां पर असी इस ग्रैय विच रेन वाले सब तो काट गें ती वाले हां। पर जो विलखन गाल है ओ ए है कि जीवन दे होर सारे रूप अपनी परविर्थी अते डी अने अनसार बढाय होए प्रती कर्मा अनसार काम कर दे हां। ओ पहला ही उना वीच किते प्रोग्रामिंग दे अंसार काम कारदे हन इते प्रतिकर्म देन देहन। एको एक जीवन मनुखी जीवन होमे सेपियन ही अजहा है जो सोच दा है अते केंदा है की मैंनू ए करना चाही दा है जा नहीं। वो सोच समझ के चोणा करदा है, उस कोल निर्ना शक्ती दा अनपब होंदा है, किसे भी दूसरी जोन कोल ये निर्ना शक्ती दा अनपब नहीं है, वो सारे मित्थे होई प्रोग्राम अंसार काम करदे हैं, असी भी मित्थे होई प्रोग्राम अंसार काम करदे हैं, पर असी अ करदे हाँ इसलिए इसी निर्णे शक्ती दी वर्तों करदे हाँ जड़ों आसी अंदर जान दे हाँ ता आसी वेख दे हां कि साध्य दुआरा चोन करण दे टांग बारे पहला ही तैः हो चुक्या गया असी पर ये असी सिर्फ अंदर जाके के ही जान सकके हैं जदोसी इत्थे होंध्य हो त हम सब्सक्राइब आ इस निर्ने शकुद्यंदाप कीवाह त्हें जिन्ना वी असर्जा गेर असर भी नपर मैं आते इस तरह दे निर्णा शक्ति वर्गेत जर्बेदा की फैदा जे बाद विच्छ सानु पता लगे की सारी चीज पहला तो ही निटार्ट हो चुकी सी आते ए साधे अपने अंदर ले उच्छे स्वैद वारा बनाई गई सी फैदा ए कि इस च्वाइस दे कारण असी पाल कर सकते हां अते दुनिया दा सारा अध्यात्मक सहथ केंदा है जे तुस्ही पाल जिग्यासा करोगे था तो आनु प्राप्ति होगी जे पाल ज जैग्यासा नहीं तो आनु प्राप्ति नहीं होगी पाल करन दी एस समर्था मनुखा ले बलक्षन है अते इस श्रिष्टी दे इस गडबड को टाले विचों बाहर निकलन दी समर्था जिते असी फसे होई हां अते सोचते हां कि असी बाहर नहीं आ सकते ओ मनुख जामे दे अंदर पाल करके हुंदी है इस करके ए मनुख जूनी एक बहुत ही विलक्षन रूप है मनुख जून एक ऐसी है जिस दा सिर्जना दे सब तो उच्छे पदरते निर्मान किता गया है किया जान्दा है मनुख नू सिर्जन हार दे रूप विच ही बनाया गया है ये किस तरह है कि सिर्जन हार दिया अक्खा अते नक साड़े वर गे हन मिलकुल नहीं सिर्जन हार निराकार है सिर्जन हार एक शक्ती है ओ एक रचनात्मक शक्ती है फिर अजी है कि में किया जाव सक कि मनुख नों सिर्जन हार दे रूप विछ बनाया गया है ए गोर करन वाली गाल सिर जन हार行 के और असल निर्णा शक्ति है जिस अनसार सारसारा प्रशार घाञेया है निर्णा शक्ति है जो जो असल मलूम दंदी है ए निर्ना शक्ति एक सांजी चीज है इसे करके असी सिर्जन हार दे रूप विच बने हां निर्ना शक्ति ही ओ शक्ति है जो सानू सिर्जन हार वर्गा बनांदी है मुनुखी जीवन बहुत कीमती है ये बहुत ही शांदर है ये सब तो वदिया चीज है जो वापर सक्ति सी जे कोई कहे मैं कोई चमतकार वेखना चांदा हां इस तो वड़ा चमतकार की हो सकता है कि तुसी एक इंसान हो मुनुख होन दे नाते तो हनो निरना करन दी अजादी है तुसी अंदर जान दी चोन कर दे हो तुसी अधिया आत्मक मारकते चलन दी चोन कर दे हो तुसी सब तो ज्यादा समझदारी वाला विकलब चुनेया है ये है दुनिया दिया सारी समस्यावा तो बहर आंदा रस्ता समस्यावा तो हाणिया नहीं हन समस्यावा श्रीर दिया हन समस्यावा ग्यान इंद्रिया दिया हन समस्यावा मान दिया हन कोई भी समस्या इना तो परे नहीं है जेही कोई भी समस्या नहीं जो इना लिबासा तो परे होए ए समस्या ताही हन क्योंकि असी अपने लिबासानू अपना आप समझ बैठे हां ए लिबास असी जिउन्दे जी मर के छड़ सक दे हां अते हुन मैं तो हानू संकेफ विच दास्ता हां कि जिउन्दे जी मरना की है ता जो थोड़े समय बाद असी इस दा अब्यास कर सकी है जिउन्दे जी मरन दा मतलब है अपनी तवज्जो नो खिच के वापस उस नुक्ते ते ले आना जित्थों तुसी कारज शीर हो रहे हो जित्थों तो हाडी तवज्जो निकल के फैल रही है ए तवज्जो साड़े श्रीर विच्चो निकल के बाहर जा रही है साड़ी तवज्जो उस पॉइंट तो निकल के अख़्ा, कन्ना, विचारा, यादा राही सारे पासे फैली होई है अथे अभियास करंदी कला इस सारी तवज्जो नो वापस ले आके अख़्ा दे पिच्चे उस नुक्ते वल लेके जाना है पर लोग इस दा अभियास नहीं कर दे मैं बहुत काट अजे ही लोग वेके हान जो तवज्जो नो वापस खिच्चन दा अभियास कर दे हान मैं हजारा लोकानों मिल चुका हान जिनाविच अधियात्मक अभियासी वी शामल हान जो तवज्व केंद्रत करन बारे सिखन दी कोशिश कर रहे हैं असी अपनी सारी जिंदगी तवज्व ही केंद्रत कर दे रहे हैं किसे एक चीज जा दुजी चीज ते तवज्व केंद्रत करना कोई वड़ी गाल नहीं है तुसी हले भी उस जगा तो दूर जा रहे हो जिते तुसी हो पामे तुसी अपने दमाग विच अपना एक चितर बनाँदे हो और ते उस उत्ते तवजो केंदर्द करन दी कोशिश कर दे हो तामी तुसी अपने आपवाल नहीं जा रहे बलकि आपने तो दूर जा रहे हो तवज्जों नूँ खिचना तवज्जों नू केंदर्द करंदे बिलकुल उल्ट है तवज्जों खिचन दा मतलब है तवज्जों नूँ खिचके उथे ले जाना जिते तुसी हो असी कदे वी इस दा अभियास नहीं कर दे इक जंगे अबियास दी कला तवज्जों नू अपने वल खिचन दा अबियास है जदो तवज्जों नू वापस खिचिया जानदा है ता ए उसे तरह दा अनपब होंदा है जो सथूल मोत दे समय होंदा है तवज्जों नो होली होली दुनिया विचों वापस किचिया जानदा है तुसीं दुनिया बारे नहीं सोच दे तुसीं किसे अंदरूनी चीज बारे सोच दे हो इस तवज्जों नो कई पड़ावां विच इस श्रीर तो वापस किचिया जानदा है जे तुसी हस्पताल विच किसे मारदे होए व्यक्तिनू वेक्या होए ता तुसी देखोगे कि पैर अते हथ पहला मारदे हान। मरीज नहीं जानदा कि उस दे पैरा अते हथा नाल की हो रहा है। नहीं जानदा कि लता किते चलियंगी याहन। ओ नहीं जानदा कि तार किते च जला गया मरीज अजेवी साधे नार्काल कार रहा हुंदा है तवज्जो श्रीर दे हिस्सियां तो वापस सिर्वल हो तुर्दी है अते जदो एस सिर्थ तक आंदी है ता इंसान दा दमाग मर जानदा है अते ओ मर जानदा है यह इसे परकार है जिमें तुसी अभियास कर दे ह कोई अपनी तवज्जो नूँ खिच दे हो पर इस वेले श्रीर बरकरार रहनदा है सिर्फ तो हड़ी जाग रुकता इस श्रीर तो दूर जा रही हुंदी है इसलिए अनपब जियुंदे जी मरंदा है जे तुसी अपनी तवज्जो नूँ पूरी तरह वापस खिच लनद जीनदे हो जित्थे तुसी इत्थे नानों वो देरे अजाद हो इस श्रीर ने सानू फसाया होया है यह एक कैद दी तरह है असी उड़ नहीं सकते असी कुछ नहीं कर सकते सानू उडान पर अले हुआई जहाजादा सहारा लेना पेंदा है असी आपने आपकियों नहीं यह सोच सकता है अते इसनों कोई दुज्जा व्यक्ती समझ सकता है इसनों किसे पाशा अनवादिक दी जिरूरत नहीं होंदी क्योंकि विचार सिद्धे पर सारत होंदे हाँ उठे कोई गुरुतवा करन शक्ती नहीं है यह एक अजेही दुनिया है जिसना असी सुथूर मांग ही अनुपब कर सकते हैं यह सिर्फ असी एक ही परकिरिया द्वारा कर सकते हैं अपनी तवज्जों नूं अखादे पिछे उस जगाते खिच के जिते तुसी हो जित्थों निकल के ए तवज्जों फैल रही है असी बाद विच थोड़ा प्रयोग करंदी कोशिश करां कर्किंगे ता जो तो हानु पता लग सकें कि इस दा की मतलब है स्वज्जा नूं वापस खिचना तवर जों केंद्रत करन नलोब वक्रा हूंदा है जदो तुसी तवज्ज़नू वापस इत्थे खिच दे हो ता तुसी ओही तवज्ज़नू वार वार अंदरोनी श्रीरा विच भी खिच सकते हो जदो तक तो हनू पता ने लगदा कि तुसी कौन हो ज़दो तो हानू पता लगदा है कि मान तो हड़े उते प्या एक पड़दा जा लिबास है ता तुसी ग्यान इंद्रियां तो इलावा बहुत सारी शानदर चिज्जाद अनपव कर सकते हो तुसी ग्यान इंद्रियां नू छड़ सकते हो क्योंकि असी सोच दे हां कि छूना वक्रा है वेखना वक्रा है अते स्वाद लेना वक्रा है उते ए सब कुछ इकठा हो जानदा है कारण मंडल विच एक तरह दी मांसिक सूज हुंदी है जिते सिद्धे तोरते तोहाडे कोल सारिया ग्यान इंद्रियां एकठियां हो दी हां ए ग्यान इंद्रियां कई तरह दे अनपव पैदा करन लई अलाग अलाग हो तुर दी हां अते फिर भी ए सिर्फ एक मान ही है जो असी इस तिजर्बे नू पैदा करन लई वर्त रहे हैं इस मान दे पिछे हमेशा दे जीवन दा अनपव है तुसी इना सारे अनपवान नू आपने उते पई होई लबासा करके पैदा कर रहे हो मानतों परे तुसी अपने आपनो लब लेंदे हो अपने आपनो पहचानना जा सेलफ रियलाइजेशन पर मातमा नो पहचानन जा गोर रियलाइजेशन तो सिरफ एक कादम दूर है क्योंकि तो हनुपता चाल जानदा है कि ए आपा ए साधी रूप समुची चेतना दी ही एक एकाई है ओ समुची चेतना जो सिरजन हार है तो हनुपता चाल जानदा है कि तुसी कदे वी इस तो वक होई ही नहीं सी कि तुसी अजेवी इस दाहिसा हो तुसी सिरफ एही करना है ओ है अपनी जागरुकता नू समुच्टा तक बदाणा तद तो हनू पता लगदा है कि सिर्जन हार कौन है किसे ने वी रबनू सिर्जन हार नू नहीं बेखिया कियों कि अपनी समुच्टा विच तुसी खुद ही सिर्जन हार हो जदों तुसी समुच्चे हो जानदे हो अपनी समुच्टा विच तुसी खुद ही एह सारा पसारा करया है हून विछोड़े दोरान तुसी उस चीज दी पूजा कारन दी कोशिश कर रहे हो जो असल विच तुसी खुद हो तुसी वक वक पड़ामा उते इस दे छोटे छोटे रूपा दी पूजा कर रहे हो इसलिए अपने आप दी खोज सब तो वड़ी चीज है अते ए अपनी आत्मा नू लबना होया करदा है जो पार ब्राम विच है पाब मान तो परे है ए तिन्ना चहाना दी सिर्जना तो परे है अते इस सारे नू श्रीर विच हुंदे होए प्रापत किता जा सकता है अते बाद दो पैर दे समय जदो असी इस दा अनपव करांगे ता मैं तो हानू इस बारे थोड़ा होड़ दसांगा पर असल नुक्ता ए है कि प्रवाब शाली अभियास लई ए सारियां पर किरियां जिना दी में गाल कार रहे हैं अंदर जान दी पर किरिया आद ए सारियां पर किरियां काम नहीं कार दियां क्योंकि ए सब मान द्वारा बनाईयां जान दिया हैं इना नू ए साड़े आपे दे एक उपकरण मान द्वारा बनाया गया है इना नू आपे द्वारा नहीं बनाया गया फिर केड़ी चीज सानू आपने आपे वार खिच सकती है कि इत्थे अजिहा भी कुछ है जो साड़ मन अते इंद्रियां अते शरीर दी बजाए साड़े आपे नाल साड़ी रू नाल सबंदत होवे हां एतिंची जहान पहला प्यार प्यार नों सोच के नहीं बनाया जा सकता प्यार साड़ी चेतना तो सिद्धा ओंदा है धुज्जा सैज ग्यान जांट इन्ट्विशन ए सोच तो नहीं ओंदा बलकि ए सोच इसनों खतम कर सकती है तीजा अनांद आते सुन्दर ता दी पावना ए इना तो नहीं ओंदी जे मैं तो हानू एक सुन्दर तस्वीर दिखांदा हां अते तुसी इस दा अनांद लेंदे हो पर फिर मन दुआरा उस दा विशिलेशन करना शु अते अपने आप दी खोज करन ले असली जगावल खिचे जान ले अवियास प्यार अते शर्दा नाल किता जाना चाहीदा है प्यार अते शर्दा तो बिना ए एक बहुत ही खोखली चीज है पारत विच क्रेलू औरता मदानी रिड़के मक्षन त्यार कर दिया हां उस उपक सो वड़े महराजी कैन दे सान कि जे तुसी प्यार अते शर्दा तो बिना अवियास करदे हो तां तुसी पानी विच बदानी रिड़क रहे हो कोई मक्षन कदे भी बाहर नहीं आवेगा जे तुसी मक्षन बाहर करना चांदे हो ता अबियास नो प्यार अते शर्दा ना किता जाना चाहिदा है ये एक बहुत ही जरूरी गाला है क्योंकि लोग कहन दे हन कि ओ कई सालना तो अबियास का रहे हन पर कोई नतीजा नहीं निकलिया जदो मैं आते अंदर ता देख्या कि की गायब सी ये तात गायब सी उन्हां सोचे है कि अबियास एक मशीनी चीज है ओ सोच दे हन कि ए सिर्फ शरीर नो कुछ खास आसना मिच बठाना है तुसी इस तरह दा आसन कर सकते हो मैंनू इक किताब मिली जिस दा नाम सी अबियास दे 84 वदिया आसन ओ योगा आर्षन सान शरीर लई ओ वक्रे आर्षन क्यों बणाये गये सान कि तो हनू पता है कि उना नू क्यों बणाया गया सी उना नू इसलिए बणाया गया सी कि तुसी गुफा वेच बैठे होए कस्रत कर सको बिना जागिन किते ता जो उस छोटी जगा वेच बैठे अपने शरीर नो वक्खो वक्रे आसना दे जरिये वो सब तरह दी कस्त करा सको, ताजो श्रीर तंद्रुस रहे। यही इना आसना दा ओदेश सी। अते अज असी उना आसना नू रोहानी अभियास कह रहे हां। श्रीर इक कस्ता मिच कुछ भी अधियात्मक नहीं होंदा। पर यह श्रीर नू तंद्रुस रखन लेचंगे हां अते इसलिए मैं योग क्रियामा दे बुरुद नहीं हां मैं कहनदा हां योग अभियास करो ओ बहुत चंगे हां ओ श्रीर विचली रूँ नो भी शाद कर सकते हां जोकिंग भी रूँ नो शाद कर सकती है चांदनी रात नो सेर करना भी आत्मा नो शाद कर सकता है आत्मा नो शाद करन दे बहुत सारे तरीके हां पर आत्मा नो शाद करना स्वै बोध जा आपे दी पहचान नहीं है यह रोहानी यात्रा नहीं है जिस नाल तो हनो यह पता लग सके कि तुसीं कौन हो इसलिए तुसीं किसे भी आसन विच बैठ सकते हो अभियास करन लई सब तो वदिया आसन ओ है जो बहुत सोखा अते इन्ना अराम दाइक ना होए कि तुसीं सो जाओ कियोंकि अभियास नीद पैदा कर सकता है साच दसा ता मेरे नार भी इद्दा हो चुका है इक वार मैं विसकॉंसिन वीच एक मेडिटेशन वर्क्षाब कर रहा सी मैं कुछ थक्या होया सी मैं लोकानू आपनिया अखा बांद करने कया रहा सी कुछ समय बाद मैं आपने आपनू कराडे मार दे सुनेया मेरी अख खुली हर कोई मेरे वाल देख रहा सी मैं उन्हानु किहा मैं तो हानु सबूत दे रहा हां कि अब्यास की कर सकता है जे किसे नु नीद ना ओन दी बमारी है जा चंगी तरह नहीं सौनदा तां अब्यास करण दी कोशिश करो इसलिए जे तुसी एक बहुत ही रामदाइक आसन विच हो ताँ अबियास सफल नहीं होएगा जे तुसी एक बहुत ही तकलीफ दे जा ओखे आसन वाली सिथिती विच हो ताँ ये असफल नहीं होएगा क्योंकि जे तुसी पालती मार के बैठोगे जो तुसी पहला कदे नहीं किता सी अते सोचोगे कि तुसी पादम आसन विच रह के अभियास करन दी कोशिश करोगे पर तो हाड़े गोड़ें विच दर्द हो रहा होवेगा अते गिटे दर्द कर रहे होणगे ता तो हाड़ी तवज्जो किते जावेगी गोड़ें अते गिटें मिच इस दा पाव है कि ए गोड़ें अते गिटें दा अभियास होवेगा इक होर महत्तपूरण गाल जेकर तुसी अभियास करदे हो अते अभ्यास कर रहले तुसा ने एक बहुत खास किसम दी जगा सेट किती हुई है वोग मेनू अपने कर लेके जान दे हन अते केंदे हन ये मेरी बहुत खास अभ्यास दी कुरसी है मैं भी जाके उस कुरसी ते बैठ जान दा हां तांक जो मैं उत्व राबनों देख सकां जे कुर्सिया नाल राब मिल सकदा ता ए बहुत असान खेड होंदी जे तुसी कुर्सी ते बहुत ज्यादा जोर दर्दे हो ता ए ना पुलो जदो तुसी अभियास कारदे हो तो हडाते आन कुर्सी वल हुंदा है तुसी अख्छा अख्छान दे पिच्छे अभियास नहीं कर रहे हंदे तुसी कुर्सी ते अभियास कर रहे होंदे हो जे तुसी अभियास दा लग कमरें त्यार किता है तां तो हडाते आन उस कमरें ica में ए इसले अभियास ले किसे वी विशेश चीज दी जिरूरत नहीं है helpful अभियास न उस कमरे विच करना चाहिदा है जो इस श्रीर दी छेवी मंजलते अखांदे पिछे है जे तुसी अपनी आखा बंद कर दे हो ता इना उर्जा दे केंद्रा दे कारण तो हानु ए श्रीर एक इमारा दी तरह लगेगा जिस दिया छे मंजला हां हर एक तो उर्जा दा एक वक्र अनुपर पैदा होंदा है अते तुसी जागदी अवस्ता विच अपने आप ही छेवी मंजलते बैठे हो हीठा जाना जरूरी नहीं है रीड दी हड़ी एक लिफ्ट दी तरह है ए बहुत वधिय तरीके नालतियार के ता गया श्रीर है तुसी छेवी मंजलते बैठे हो एक चंगा फर्श लाओ एक चंगे गलीचे नू रखो एक वधिया कुरसी रखो जे तुसी अपनी कलपना नाल अखांदे पिछे एक चंगी कुरसी रख दे हो जे तुसी उस कुरसी ते बैठ सकते हो ता ए तो हाड़े किसे भी बाहरी अनपब नारो किते वधिया होवेगी इस लए अबियास दा शुरुवात्य पॉइंट होना चाहिदा है कि तुसी अभियास वाले कम्रे विच जावो, तो हाड़े अभियास दा कमरा तो हाड़े शीर दे सिकरते तो हाड़े सिर विज है अते जदो तुसी अक्खान दे पिछे सिर विच बैठ दे हो वो शुरुवाती पॉइंट है अते सारियां चंगियां चीज़ां उत्थे ही वापर्दिया हन। मैं दुपैर तो बाद तो आड़े लई थोड़ा जहा परदर्शन करांगा। हुन असी एक छोटी यही ब्रेक लवांगे। इत्थे आउन लई तो हाड़ा बहुत बहुत तानवाद। हाड़े सारे अनु मिलके, बहुत सारे पुराणी दोस्ता, बहुत सारे नमे दोस्ता, सारे चंगे दोस्ता अनु मिलके, सच मुच बहुत चंगा लगया। तो हाड़ा तानवाद।